Subscribe कीजिए मेरे चैनल Pigeon City Meerut को और इस घंटी के बटन को दबाकर ऑल पर कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे।
नमस्कार दोस्तों, welcome in my YouTube channel Pigeon City Meerut. तो दोस्तों, आपने यूट्यूब थंबनेल पर एक फीडर की पिक देखी होगी, इमेज, जो हम अपने जोड़ों वाले कबूतरों के जो ब्रीडिंग केजेस होता है, क्योंकि मैं तो ब्रीडिंग केजेस में ब्रीड कराता हूँ, तो उसमें मैं उनके दाने के लिए ये मैंने फीडर बनाया है। मार्केट में देखे होंगे दोस्तों, वो फीडर साइज़ में भी छोटे होते हैं और कॉस्टली होते हैं। अराउंड उसकी कॉस्ट ढाई सौ से तीन सौ रुपये पर जॉब बिलोंग करती है। लेकिन दोस्तों ये जो मैंने फीडर बनाया है ये दोस्तों मात्र आपको अस्सी रुपये का कंप्लीट तैयार होगा, क्योंकि मैंने तो लगभग बत्तीस पीस बनाए हैं ये, तो मैं तो इकट्ठा मटेरियल ले आया था तो थोड़ा सस्ता पड़ गया था। लेकिन मैंने एक, अगर हम अलग भी ये फीडर बनाएंगे तो मैंने इसकी कॉस्टिंग निकाली तो ये तैयार दोस्तों अस्सी रुपये का पड़ेगा, जिसमें आप एक बार में एक किलो दाना डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो पहले आप ये अपनी वीडियो स्क्रीन पर कुछ सामान देख रहे होंगे, तो मैं सामान बता देता हूँ आपको क्या क्या चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो चाहिए एक हथौड़ी, ये फेविकॉल, ठीक है दोस्तों। फिर चाहिए ये कुछ लकड़ी के पीसेस, ठीक है दोस्तों। तो ये जो प्लाई होती है दोस्तों आधा इंची की, ये आपको वुडन के जो प्लाई बोर्ड मिलते हैं वहाँ मिल जाएगी। और उनके पास दोस्तों एक मशीन होती है काटने वाली, तो उनसे आप कटवा लीजिए। वो मैक्सिमम कुछ पैसे लेंगे, सौ सौ रुपये लिए थे उन्होंने मेरे से तो, और सारे पीस मेरे काट दिए थे। ठीक है दोस्तों, मैं इनका साइज़ भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये चाहिए आपको एक शीशा, ठीक है, चार एम एम थिक, ठीक है दोस्तों। ये कब्जे चाहिए, सवा इंची के कब्जे हैं, दो रुपये का एक मिलेगा दोस्तों आपको, तो ये चार रुपये का तो ये हो गया दोस्तों। ये कब्जे को लगाने के लिए इस टाइप की ये पेस्ट चाहिए। ये दोस्तों एक रुपये के आपको मिलेंगे चार, ठीक है, ये देख लीजिए आधा इंची है, ठीक। ये कील चाहिए दोस्तों एक इंची। ये ये दोस्तों हुक चाहिए आपको। अब ये हुक आपको मिलेंगे एक रुपये के दो, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आ जाते हैं इसकी साइजों पे। तो दोस्तों शीशा जो आपको चाहिए वो आठ इंच, देख रहे हैं आप वीडियो स्क्रीन पे, आठ इंच बाई पाँच इंच का शीशा चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों जो लकड़ी के पीस चाहिए दोस्तों, सबसे पहले चाहिए आपको ये पीस आठ बाई पाँच इंची का, देख रहे हैं आप वीडियो स्क्रीन पे, ठीक है दोस्तों। एक ये चाहिए दोस्तों आठ बाई एक इंची का, ठीक।
एक दोस्तों ये पीस चाहिए आठ बाई चार इंची का, ठीक है दोस्तों। एक ये पीस चाहिए दोस्तों आठ बाई ढाई इंची का, ठीक है। ये आप देख रहे हैं ये साढ़े चार बाई पाँच इंची के ऐसे दो पीस चाहिए आपको, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको चाहिए आठ बाई पाँच इंची का एक पीस और आठ बाई ढाई इंची का एक पीस। तो इन्हें सबसे पहले हम जोड़ेंगे। तो हम इस वाले पीस पे ग्लू लगा लेते हैं, फेविकॉल, ठीक है दोस्तों। फेविकॉल लगाने से दोस्तों ये फ़ायदा है कि हमारा ये फीडर स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक। ये हमने फेविकॉल लगा के रख दिया, पहले से कील लगा लेंगे ताकि हमें आसानी रहे जोड़ने की, ठीक है। ये कील हम आसानी से इन्हें। अब दोस्तों क्या करना है, इसे हमें इस तरह दोस्तों देखिए, ये ढाई इंची के पीस के ऊपर ही आठ इंची का हमें ये इस तरह पीस लेना है, ठीक है दोस्तों। ये आप देखिए, ठीक है दोस्तों, ये हमारा जुड़ गया है। देखिए आप, ये ढाई इंची का पीस ऊपर लिया है हमने और आठ इंच बाई पाँच इंची का पीस नीचे लिया है, ठीक है दोस्तों। आप देख रहे हैं हमारे जो ये दो पीस थे, ये पाँच इंची बाई साढ़े चार इंची के जो दो पीस थे, अब हमें इन्हें लगाना है। तो इन्हें लगाना इस तरह दोस्तों, ये जो साढ़े चार इंची वाला पीस था, ये यहाँ से यहाँ तक साढ़े चार इंची था दोस्तों, ये यहाँ से, तो हमें ये इस तरह लगाना है, ठीक है दोस्तों। देख रहे हैं आप, इस तरह हमें ये लगा देना है। एक हमें इस तरफ लगाना है, एक हमें इस तरफ लगाना है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ अभी। तो देखिए दोस्तों, ये हमने इस तरह ये पीस जोड़ जॉइंट कर लिया है, ठीक है, ये आप देख रहे हैं। अब सेम हम दूसरी साइड भी, इस साइड भी ये वाला पीस हम जॉइंट कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये हमारा कंप्लीट तैयार हो गया। अभी अब हमें कौन सा पार्ट जोड़ना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। ये हमने दोनों साइड ये जोड़ ली थी। अब ये दोस्तों हमारे पास ये जो आठ इंची बाई एक इंची का ये पीस था और आठ बाई चार इंची का ये पीस था। ये दोस्तों हमें इसका बनाना है, ऊपर का हमें अपना कवर, जिससे हम अपना दाना डालेंगे। इस तरह इसे खोलेंगे तो यहाँ से हम दाना डालेंगे और सामने लगेगा इस पर ग्लास। ये तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, इसे लगाने के लिए सबसे पहले ये देख लें इसका अलाइनमेंट, ये बिल्कुल दोनों किनारे इसके बिल्कुल फेस में होने चाहिए। ये आप देख रहे हैं, ये दोनों किनारे इसके फेस में होने चाहिए, जो मेरी उंगली आपको दर्शा रही होगी। ये फेस में होने के बाद फिर हम इस टुकड़े को यहाँ रखेंगे। ये हमारा फेस में होने के बाद ये हमें यहाँ हल्का सा फेविकॉल, ठीक है दोस्तों, और ये हमारा जो पीस था हम इसे यहाँ करके, तो दोस्तों हमें इस वाले पीस में ओनली कील मारनी है, ठीक है। देखिए दोस्तों ये हमारा फिक्स हो गया, आठ इंची बाई एक इंची वाला पोर्शन जो था, देख सकते हैं आप, ठीक है। अब हमें दोस्तों ये हमें कील से नहीं ठोकना, इसका ये हमारा दरवाज़ा होनेगा, तो इसमें हम लगाएंगे कब्जे, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको कब्जे लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये हमें कब्जा हमें ये बीचों बीच रखना है, ठीक है, क्योंकि हमें ज़्यादा मजबूती तो देनी नहीं है, बस ये है कि अपना ये पल्ला खुल जाए और कहीं भागे ना इस कब्जे से। ये दोस्तों ये पेचकस से हमें ये इस तरह ये कस देना है। अब देखिए दोस्तों ये हमारा कब्जा इसमें कस चुका है, ठीक है दोस्तों। तो ये अब हमारा इस तरह से अब हमें यहाँ से दाना डालना है, तो ये हम यहाँ से लगा देंगे, ठीक है, होंगे ये। तो दोस्तों हम इनके थोड़ा सा प्लास्टिक से ये इनका मुंह हल्का सा फैला लेंगे, ठीक है। तो फैला के मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह करना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए ये मैंने हुक फैला लिए हैं, आपको दिख रहे होंगे स्क्रीन पर, ठीक है। अब हमें इन्हें बॉक्स में लगाना है। तो दोस्तों लगाना हमें यहाँ पर है, ये आप देखिए ये इस जगह, ठीक है दोस्तों। और ये हमें इस शेप में लगाना है नीचे की तरफ, ये इस तरफ, ठीक है दोस्तों। एक इस तरफ लगाना है, एक हमें इस तरफ लगाना है। देखिए दोस्तों ये हमारे दोनों हुक लग चुके हैं, एक इस साइड लग गया दोस्तों और एक हमारा एक साइड हो गया। अब ये हमें हुक दोस्तों बाहर जो हम पिंजाली में टंगाएंगे टंगाएंगे उसमें ये हमारे बहुत काम आएंगे, ठीक है दोस्तों। अब हमें फाइनली दोस्तों लगाना है इसके ऊपर शीशा। ये हमें शीशा इस तरह दोस्तों इसमें ये लगा देना है। अब दोस्तों शीशा लगाना किससे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आप ये वीडियो स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये एरालाइट होते हैं, ठीक है। ये दो लिक्विड आते हैं, लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तो मेरे को तो दोस्तों ये ज़्यादा फीडर बनाने थे, इसलिए मैं ये पूरे बड़े बड़े डब्बे ले आया। और ये ट्यूब फॉर्म में आते हैं, छोटे ट्यूब फॉर्म में, उन्हें आप ले सकते हैं। वो बीस रुपये का एक ट्यूब पड़ेगा आपको, तो यानी चालीस रुपये के दो ट्यूब आएंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों एक इसे मिक्स करने के लिए सरफेस पर कोई अखबार या कुछ लगा लें ताकि हमारी सरफेस गंदी ना हो, नीचे की फर्श वगैरह, ठीक है। तो मैं इसमें थोड़ा सा लिक्विड ले लेता हूँ ये।
दोस्तों दोनों की क्वांटिटी बिल्कुल इक्वल लेनी है, ऐसा ना हो कि एक ज़्यादा हो जाए एक कम हो जाए, ठीक है। बिल्कुल ये इक्वल क्वांटिटी लेनी है, क्योंकि अगर इक्वल नहीं होगी तो दोस्तों हमारा जो सॉल्यूशन है वो अच्छी तरह से नहीं बन पाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमेशा याद रखिए, इसे हाथ से उंगली से नहीं मिलाना, एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा ले सकते हैं या कोई भी आपको स्टिक मिले उससे आप मिलाइए, ठीक है। मिलने के बाद दोस्तों ये इस फॉर्म में आ जाएगा, हल्का सा सफ़ेद। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो मिक्सचर है बिल्कुल इक्वल मिला हुआ है। अब शीशा जोड़ना है दोस्तों, तो अब हमें ये इसके इस पर पूरे पे ऐसे लगा लेंगे जहाँ जहाँ हमारा शीशा आएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये ध्यान रखें कि शीशे की जिस सरफेस हो ये बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। इस तरह इसे लगा के दोस्तों ये बिल्कुल इस पर फ्रेश हो गया, दबाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप धूप में रख दीजिए, एक घंटे बाद एक घंटे बाद आपका फीडर तैयार हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों ये इस तरह आपका ये फीडर तैयार हो जाएगा बनकर, इसे आप हैंग कर सकते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं मैंने इसमें ये दाना डाल दिया है, ऊपर से इस तरह ये खुलेगा, तो इस तरह दोस्तों इसमें दाना डल जाएगा। तो यहाँ से ये कबूतर अपना गर्दन निकाल के खा सकते हैं। इससे दोस्तों एक तो दाना वेस्ट नहीं होगा, और आपको कहीं जाना हो तो अपने जोड़े वालों के लिए इसमें दाना डाल के जा सकते हैं। अंदर से दोस्तों ये गर्दन निकाल के खाएंगे ना, इसमें कोई बीट कर पाएगा ना कुछ कोई गंदगी जाएगी, ठीक है दोस्तों। आज की वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।